Hello my dear students, कैसे हैं आप सभी। तो आज हम बात करने वाले एक्सरसाइज 5.3, जिसके examples पहले करेंगे, कॉन्सेप्ट समझेंगे और उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे एक्सरसाइज 5.3 के क्वेश्चंस। तो उम्मीद करता हूं तुमने प्रीवियस वीडियो देख ली होंगे, नहीं देखे हैं डिस्क्रिप्शन में लिंक है, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलते रहें। ओके, नाउ सबसे पहले एग्जाम्पल में क्या कर रहा है, राइट एन एपी, एक एपी लिख के दिखाइए। तो हमने कहा भाई एक एपी लिखना है तो इसमें बड़ा क्या काम है। Whose first term is 10 and common difference is 3। तो हमने कहा हमारे को फर्स्ट टर्म बोला है, तो फर्स्ट टर्म एपी के अंदर क्या होती है पता है किसी को, ए बोलते हैं उसको, दैट इज 10। और कॉमन डिफरेंस जो होता है बच्चा उसको बोलते हैं डी। क्या बोलते हैं, डी। अब मैंने तुम्हें एपी का एक सीक्वेंस बताया था कि एपी एक सीक्वेंस होता है। सीक्वेंस कैसे आता है, पहले एक फर्स्ट टर्म होती है, फिर सेकंड टर्म जो होती है, फिर थर्ड टर्म होती है, ऐसे करते करते टर्म्स के नंबर बढ़ते जाते हैं और लास्ट में हम एनथ टर्म बोलते हैं, A N term. Now first term में तो ओनली ए वन में ए होता है, बट ए टू में क्या होता है, इस फर्स्ट टर्म में कुछ ऐड किया हुआ होता है, that is D one time. फिर थर्ड टर्म क्या आती है कि सेकेंड टर्म में डी को ऐड करते हैं, और फोर्थ टर्म कैसे आती है, और थर्ड टर्म में डी को ऐड कर देंगे, मतलब सेम नंबर हर टर्म में ऐड करते हैं। तो हमने कहा ठीक है, फर्स्ट टर्म क्या है, तो ए वन को हम बोलते हैं ए, वो कितना है 10। ओके, सेकेंड टर्म के लिए क्या करेंगे, फर्स्ट टर्म में कुछ ऐड करेंगे दैट इज डी, तो you can write 10 plus 3 is 13। देखो एकदम बेसिक से पढ़ेंगे आराम से, क्योंकि देखो कॉन्सेप्ट पढ़ना है, वो कॉन्सेप्ट तो जरूर समझ में आना चाहिए। मैं उम्मीद करता हूँ तुम्हें कुछ नहीं आ रहा ऐसा, ठीक है ना, मैं ऐसे नहीं कर रहा नहीं आ रहा, बहुत अच्छी बात है आ रहा है तो, बट मैं भी कोई बच्चा ऐसा वीडियो देख रहा हूँ जिसको कुछ नहीं आता हो। तो ए थ्री का मतलब होता है सेकंड टर्म में कुछ ऐड करना, तो सेकंड टर्म मेरी 13 है, उसमें मैं वापस से डी ऐड कॉमन डिफरेंस को ऐड करूंगा तो 16 बन जाएगा। ए फोर की अगर मैं बात करूं तो थर्ड टर्म में कुछ ऐड करना, that is thirteen plus, sorry sixteen plus three is nineteen. तो यू कैन राइट सर यहाँ पे ऐसे टर्म्स बनती जाएंगी, तो मैं लिख सकता हूँ 10, 13, 16 और 19 और आगे लगा देंगे 1 2 3 डॉट। ओके, मैं एक बार क्रॉस चेक कर लेता हूँ, क्या पता बुक में कुछ और लिखा और तो मुझे फिर बाद में कहो नहीं सर। ओके, इसमें आगे एक टर्म और लिखी हुई है, तो मेरे हिसाब से 4 टर्म लिखते हैं, बहुत अच्छी बात है, क्लियर है। तो नाउ ये था हमारा example number 1। Next example number 2, write an AP having 4 as the first term and minus three as the common difference. तो you have the value of A that is 4 and D is minus three. थोड़ा जल्दी हो गया। फर्स्ट टर्म के लिए हम क्या बोले थे, ए ही होता है, तो आप बोलोगे 4 है। सेकेंड टर्म क्या होता है, फर्स्ट टर्म में कुछ ऐड करना होता है, दैट इज डी। फर्स्ट टर्म में डी को एक बार ऐड करेंगे, तो यू कैन राइट 4 में प्लस करेंगे माइनस थ्री और इसको थोड़ा सा सोल्व करते हैं तो that is 4 minus three is 1।
फिर हमने कहा ए थ्री निकालने के लिए सेकंड टर्म में कुछ ऐड कर दो, that is D, तो यू कैन राइट वन में ऐड करना है माइनस थ्री, इसको हम लिख सकते हैं one minus three that is minus two. Similarly fourth term के लिए आप बोलोगे थर्ड टर्म में कुछ ऐड कर दो, मैंने कहा डी, तो थर्ड टर्म मेरी माइनस टू है, उसमें ऐड करना है मुझे माइनस थ्री, तो we can write minus two minus three. दोनों नंबर्स के साइन सेम है, डिजिट्स प्लस हो जाएंगी तो ये आएगा माइनस का फाइव। अब एक फिफ्थ टर्म भी निकाल लेते हैं, that is a four plus D, तो you can write a four is minus five में प्लस कर दो माइनस थ्री, तो हम बोलेंगे minus five minus three is minus eight. तो you can say A P क्या बन जाएगी, यहाँ से हमारी ए पी बन जाएगी four one minus two minus five minus eight और ये वन टू थ्री डॉट। तो you can say this is the in, in, uh, decreasing order, है ना। ये एपी क्या है, डिक्रीजिंग ऑर्डर में, और प्रीवियस वाली एपी क्या थी, इंक्रीजिंग ऑर्डर में। चलो समझ में आया होगा। Example number three, write an AP whose first term and common difference are respectively word है, तो मतलब पहला आपको बता रहा है फर्स्ट टर्म और जो कॉमन डिफरेंस है वो दूसरा, ठीक है, ये रेस्पेक्टिवली वर्ड का मतलब होता है। तो मैं को बोलूँगा ए मेरे को दे रखा है भाई माइनस वन पॉइंट टू फाइव और जो डी है वो दे रखा है मेरे को माइनस जीरो पॉइंट टू फाइव। अब डी अगर माइनस में है तो हम बोलेंगे डिक्रीजिंग ऑर्डर में है। तो एक बार चेक कर लेते हैं, ए वन होगा हमारा ए ही, that is minus one point two five, A two मेरा होगा A plus D, that is A one plus D बोल सकता हूँ मैं, ये आएगा minus one point two five plus minus zero point two five. Bracket open करेंगे तो ये बनेगा minus one point two five minus zero point two five, तो जीरो पॉइंट टू फाइव और zero point two five one point five zero होते हैं, तो माइनस वन पॉइंट फाइव जीरो, दोनों सेम साइन के तो ऐड हो जाएंगे। अब मुझे ए थ्री पता करना है तो ए थ्री होगा ए टू में डी ऐड कर दो, ए टू मेरा है माइनस वन पॉइंट फाइव जीरो, उसमें ऐड कर देते हैं माइनस जीरो पॉइंट टू फाइव, तो you can write this is minus one point five zero minus zero point two five, हम इसको लिख सकते हैं minus one point seven zero. Okay, अब मेरे हिसाब से ए फोर तुम कैलकुलेट कर सकते हो बच्चा आराम से। क्या होगा, ए थ्री प्लस डी होगा। चलो चेक करके देखना, पहले करो फटाफट वीडियो रोक के, कर लिया पक्का? चलो तो ये आएगा minus one point seven zero plus minus zero point two five, तो आप इसको क्या लिखोगे जल्दी बताओ रे बाबा, one point seven zero minus zero point two five that is minus one point nine five. Okay, मैं एक बार फटाफट चेक कर लेता हूँ, कुछ ऐसा ही आ रहा है क्या या कुछ अलग आ रहा है। ओ कहाँ है, कहाँ है, ये रहा one point five zero seven zero और माइनस टू, अच्छा सेवन फाइव आएगा, सॉरी, हाँ यही तभी तो मैंने शुक्र है नहीं दिया तुम्हें करने के लिए। ये यहाँ पे सेवेंटी फाइव आएगा, मैं तभी सोचा था नाइन्टी फाइव आने के चांस तो कम है, है ना। तो ना इसको वन को भी हटा दो, तो आप देखो यहाँ पे यहाँ पे सेवन जीरो की जगह मैं सेवन फाइव लिख देता हूँ। अब हमारा बच्चा ये बन जाएगा सेवेंटी फाइव में ट्वेंटी फाइव ऐड करते हैं हंड्रेड आता है तो कैरी आगे आएगी तो ये बनेगा माइनस के टू पॉइंट जीरो जीरो, जिसको आप बोल सकते हो माइनस टू। तो आपकी एपी क्या बन जाएगी बच्चा, यहाँ से एपी बनेगी minus one point two five comma minus one point five zero comma minus one point seven five comma minus two dot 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 तीन बार डॉट। ओके, तो मेरे हिसाब से समझ में आया होगा। कोई डाउट हो कोई दिक्कत नहीं है, कमेंट कर दो, आपके दोस्त भाई बड़े भाई सब हाजिर हैं। For the following arithmetic progression, ये आपके पास एक एपी है, ये भी एपी है और ये भी एपी है। Write the first term and common difference. आपको फर्स्ट टर्म बतानी है और कॉमन डिफरेंस। तो आप कहोगे देखो हमारे पास एपी क्या है, मैंने कहा वन बाई थ्री है, फाइव बाई थ्री है, नाइन बाई थ्री है एंड थर्टीन बाई थ्री है। ये चार टर्म हमें दे रखी है। तो जो फर्स्ट टर्म होती है वो तो पहली बार लिखी होती है वही होती है, तो फर्स्ट टर्म मैं ए बोलूंगा that is my one by three. अब मुझे वो पूछ रहा है कॉमन डिफरेंस। अब वो क्वेश्चन तुम्हें कह रहा है कि एपी है तो आप सेकंड टर्म में से फर्स्ट टर्म माइनस करोगे। देखो मैंने तुम्हें कहा था कॉमन डिफरेंस के लिए नेक्स्ट टर्म में से प्रीवियस वाली टर्म माइनस करते हैं, तो चाहे फर्स्ट टर्म में से, फर्स्ट टर्म सेकंड टर्म में से माइनस कर लो या फिर थर्ड टर्म में से सेकंड टर्म माइनस कर दो। देखो डी लाने का क्या तरीका है, A two minus A one करोगे वो भी इक्वल आएगा A three minus A two के, और वो भी इक्वल आएगा A four minus A three के। जितनी टर्म्स हैं चार टर्म है, सबका डिफरेंस इक्वल आना चाहिए। तो मैं एक बार कह देता हूँ, यहाँ पे चेक कर लेते हैं। फाइव बाई थ्री में से माइनस वन बाई थ्री करते हैं तो एलसीएम कितना लेंगे, थ्री, तो ये कितना हो जाएगा five minus one that is four by three. ये वैल्यू मेरी इतनी आई है, ध्यान से देख लेना। अब मुझे इस वैल्यू को भी एक बार चेक कर लेता हूँ। देखो एपी है तो ऑब्वियसली इक्वल आएगी, बट एक बार क्रॉस चेक करा देता हूँ। ए थ्री कितना होगा, nine by three minus five by three, LCM कितना आएगा थ्री, तो यहाँ पे लिखोगे नाइन माइनस फाइव और that is nine minus five is four by three. Clear है। सिमिलरली ये चेक करोगे तो क्या लिखोगे, ए फोर है thirteen by three minus nine by three, LCM कितना लोगे थ्री, तो you can write thirteen minus nine that is also four by three. अब जब क्वेश्चन आपको एपी बोल रहा है तो ऑब्वियसली कॉमन डिफरेंस होगा उसमें, तो चाहे वो फर्स्ट टू टर्म्स में देख लो, सेकंड टू टर्म्स में या थर्ड टू टर्म्स में, कहीं पर भी देखोगे वो एपी ही मिलेगा। तो पहले वाले को मैंने थोड़ा डीपली कर दिया है, तो मेरे पास डी कितना आ गया है बच्चा यहाँ पे फोर बाई थ्री, यही हमसे पूछ रहा है। ए और डी, ए, ए की वैल्यू वन बाई थ्री है, चलो, और common difference four by three है। क्लियर है ना। सेकंड पार्ट में पहली टर्म क्या हो जाएगी बताओ जल्दी से, जीरो पॉइंट सिक्स, और डी के लिए मैं इसे बोल सकता हूँ A two minus A one करूँगा तो डी आ जाएगा, तो ए टू मेरा है यहाँ पे वन पॉइंट सेवन, उसमें से माइनस करूँगा zero point six, that is also one point one. अब आपको डाउट लग रहा होगा यार ऐसा नेक्स्ट में है या नहीं, तो मैंने कहा चेक कर ले। तो डी मैं दोबारा चेक करूंगा तो क्या आएगा, A three minus A two करना पड़ेगा, तो मैंने कहा ठीक है टू पॉइंट एट में से माइनस कर दो वन पॉइंट सेवन। अब देखो मैं तुम्हें माइनस करना सिखाता हूँ, टू पॉइंट एट में से वन पॉइंट सेवन, कैरी इधर लेके आओगे तो क्या बनेगा एटीन, एटीन में से सेवन जाएंगे कितना बचेगा, सॉरी 18 क्यों करेंगे यार, 8 से ही काम चल रहा है तो क्यों लेके आए कैरी। 8 में से 7 गए तो 1 और 2 में से 1 गया तो 1। देखो 1.1 आया कि नहीं आया, यस। तो डी हमेशा अगर एपी बोला है तो कॉमन ही आता है, ठीक है ना। तो 1.1 यहाँ पे क्या हो जाएगा, डी की वैल्यू। नेक्स्ट देखो, in which of the following situations the sequence form will sequence formed will form an AP. पहले इसको पढ़ो अच्छे से, फिर आपको एक सीक्वेंस बनाना है, वो सीक्वेंस एपी है या नहीं ये आपको चेक करना है, ठीक है। Number of student left in the school auditorium from the total strength of 1000 student when they leave the auditorium in batches of 25। कहना क्या चाह रहा है कि एक ऑडिटोरियम है, उस ऑडिटोरियम में 1000 स्टूडेंट्स है, ठीक है। अब जो स्टूडेंट्स है बाहर जा रहे हैं, मूवी खत्म होने वाली है या फिर बीच बीच में जा रहे हैं, कोई शो देखने को, डांस देखने आया था, अब पता चला कि पोएम बोलने आएंगे, फिर उन्हें देखा सिंगिंग आएंगे, ऐसे करते करते तो सबसे पहले क्या हुआ, फर्स्ट सिचुएशन में क्या हुआ, 25 स्टूडेंट्स लीव, 25 स्टूडेंट्स लीव। तो you can write after first step, पहले स्टेप के बाद कितने बच्चे बचेंगे, तो you can write 1000 में से 25 माइनस कर दो तो आएंगे 975 स्टूडेंट बचेंगे। मैंने कहा ठीक है। ऐसे करते करते सेकंड में कितने गए हैं, सेकंड में भी 25 नहीं लीव किया है, 25 बच्चे गए हैं। तो आफ्टर सेकंड स्टेप, दूसरी स्टेप के बाद, मतलब दूसरी बार बच्चे गए थे उसके बाद कितने बच्चे बचेंगे, तो you can write 975 तो थे उसमें से, फिर 25 चले गए तो कितने आ गए, 950 स्टूडेंट बचे हैं। तो हर बार 25 ही जा रहे हैं क्या, बोले हाँ हर बार 25 ही जा रहे हैं। तो आपने कहा इसका मतलब थर्ड स्टेप में भी कितने जाएंगे, 25 स्टूडेंट्स ही लीव करेंगे। मैंने कहा यस। तो after third step, after third step कितने बच्चे बचेंगे, तो आपने कहा इसके बाद बचेंगे सर 950 में से 25 माइनस कर दो तो ये बचेंगे 925। तो मैंने कहा यहाँ पे एक सीक्वेंस बन रहा है, 1000 थे, 1000 से बच्चे हो गए 975, फिर बच्चे हो गए 950 और फिर बच्चे हो गए 925। इस टाइप से वो डिक्रीज होते जा रहे हैं। तो मैंने कहा अगर ये एपी है तो डी पता कर लेते हैं, कॉमन डिफरेंस इक्वल आना चाहिए। तो मैंने कहा 975 में से 1000 माइनस करेंगे तो माइनस के 25 आ रहे हैं, बोले एकदम सही है। ये मेरा डी वन हो गया। अगर मैं डी टू चेक करूँ तो क्या आएगा, 950 में से मुझे 975 माइनस करेंगे तो कितना आएगा, माइनस ट्वेंटी फाइव। और अगर आप डी थ्री पता करोगे तो कितना लिखोगे, डी थ्री पता करने के लिए 925 में से 950 माइनस करोगे तो भी क्या आएगा, माइनस ट्वेंटी फाइव। बोले हमने जितनी बातें लिखी हैं उसके अकॉर्डिंग कॉमन डिफरेंस सेम आ रहा है, तो हर बार 25 बच्चे कम हो रहे हैं तो डी की वैल्यू माइनस ट्वेंटी फाइव होगी। This is an decreasing AP, ठीक है, डिक्रीज्ड ऑर्डर एपी है। तो आप बोलोगे सर ये एक एपी है जिसका ए है 1000 और डी कितना है माइनस ट्वेंटी फाइव। का समझ में आया कि नहीं आया? ए कितना है इसका, ए है 1000, बस ये बात ध्यान रखना। और डी कितना निकल के आया है, डी ये रहा माइनस ट्वेंटी फाइव।
चलो नेक्स्ट देखते हैं इसमें, इसी एग्जाम्पल नंबर 5 का second point, the amount of money in the account every year when rupees 100 are deposited annually to accumulated, accumulated का मतलब होता है अकाउंट, अमाउंट, सॉरी अकाउंट नहीं अमाउंट। तुम्हारे पास एक फॉर्मूला होता था, अ, कंपाउंड इंटरेस्ट में, अमाउंट का फॉर्मूला होता था principal 1 plus rate upon 100 की पावर एन, और सिंपल इंटरेस्ट में सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला होता था principal rate into time upon 100, और यहाँ पे आप अमाउंट निकालने के लिए क्या करते थे, प्रिंसिपल में सिंपल इंटरेस्ट ऐड करते थे, बट यहाँ पे डायरेक्ट अमाउंट आता है, ठीक है। तो इस फॉर्मूले में कह रहा है आप 100 रुपये जमा करा रहे हो और उस पर कितना इंटरेस्ट बन रहा है, 4% रेट पे, तो you have the, uh, principal that is rupees 100 and you have the rate of interest that is 4% and time is 1 year, every year बढ़ रहा है वो। तो तुमने कहा देखो भाई अगर मैं बात करूं कि फर्स्ट जीरो ईयर में, जीरो ईयर में कितने रुपए थे, अकाउंट में कितने रुपए थे, तो अमाउंट था 100 रुपए, है ना, जमा करवा दी, आज जमा करवाए जीरो ईयर। एक साल बाद कितने होंगे, आफ्टर 1 ईयर अमाउंट कितना हो जाएगा, तो आप कहोगे देखो आफ्टर 1 ईयर अमाउंट कितना होगा, अमाउंट होगा principal into 1 plus four by hundred की पावर 1, तो ये हम लिखेंगे that is 100 plus 104 upon 100 into, sorry plus नहीं इंटू, एलसीएम लेके सोल्व कर लिया बच्चा इसको। तो इसकी वैल्यू देखें तो ये कितनी आ गई 104। बोले ठीक है, सो 4 रुपये बढ़ रहे हैं, बट मैंने कहा सेकेंड ईयर के बाद क्या अमाउंट आएगा, तो आपने कहा इसके बाद अमाउंट आएगा, अभी पैसा कितना है खाते में, बोले 104 रुपये, उसके अंदर ऐड करो 1 प्लस फोर बाई हंड्रेड की पावर 1, तो आपने कहा ठीक है, तो ये हो जाएगा 104 इंटू 104 अपॉन 100। तो इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। 104 into 104 that is 10,816 upon 100, तो इसकी वैल्यू आएगी 100 रुपीज़ एंड 16 पैसे। तो आप देखो यहाँ पे फर्स्ट टर्म है, सेकंड टर्म है और थर्ड टर्म है। फर्स्ट टर्म है आपकी 100, सेकंड टर्म है 104 और थर्ड टर्म है 108 रुपये 16 पैसे। इन दोनों के बीच में 4 का डिफरेंस है और इन दोनों के बीच में 4.16 का डिफरेंस है। तो आगे ऑब्वियसली तुम बोलोगे, अ, ग्रेटर देन 4.16 आएगा। तो इसका मतलब हर साल इंटरेस्ट का रुपया बढ़ता जा रहा है कि नहीं बढ़ता जा रहा? यस सर, बढ़ते हुए जा रहा है। देखो इसने, अ, डायरेक्ट किया है कि पहले साल 100 इंटू 1.4 होगा। एक ही बात है बेटा, end of the different years is given, first year के एंड में कितना मिलेगा, तो मैंने कहा जीरो ईयर में, तो फर्स्ट ईयर में उसने कहा तुमने जमा 100 रुपये कराए हैं, तो एक साल बाद यहाँ से उसने स्टार्ट किया है 104, 104 की पा-, अ, ये वाली वैल्यू और इसके जस्ट बाद वाली थर्ड वैल्यू। समझ रहे हो बात को? अरे समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे? नहीं समझ पा रहे क्या?
देखो मैं ऐसे कह रहा हूँ, वो जो तुम्हारे को पैसे दे रहा है ना, तो तुमने कहा एक साल बाद एक सौ चार रुपये हो जाएगा, उसके एक साल बाद एक सौ आठ रुपये सोलह पैसा हो जाएगा, और उसके एक साल बाद, तो मैंने कहा देख सिंपल सी बात है, आप इसको कैलकुलेट करोगे थर्ड ईयर के लिए तो ए थ्री क्या होगा, one hundred eight point one six into one hundred four upon hundred, ये होगा कि नहीं होगा? बोले हाँ ठीक है, यही होगा ना, one plus four upon hundred is one hundred four upon hundred. तो one hundred eight point sixteen into one hundred four is, मैं, मैं कैलकुलेट कर देता हूँ, one one two four eight point six four upon hundred, और हंड्रेड का डिवाइड करोगे आएगा one hundred twelve point four eight six four, जिसको मैं भी तुम one hundred twelve point four nine ज़रूर लिख सकते हो। तो इसके बाद आपके पास one hundred twelve point four nine आया। तुमने कहा इन दोनों के बीच में गैप है फोर पॉइंट वन सिक्स का, बट इन दोनों के बीच में कितना गैप है, one hundred twelve point four nine minus one hundred eight point one six, ये बच्चा फोर पॉइंट थ्री थ्री आ रहा है। तो आपको लग रहा है दोनों साल में गैप इक्वल आया है? नहीं आया सर, अमाउंट के अंदर है ना, तो ये पक्का ही एपी नहीं है। एपी होता तो क्या होता, डिफरेंस इक्वल आना चाहिए था। तो कंपाउंड इंटरेस्ट में कभी भी इक्वल नहीं आएगा, ये बात आप याद रख सकते हो, एपी से रिलेटेड हो। अगर वन नंबर का क्वेश्चन आता है तो जल्दी से लगा सकते हो, टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए। चलो next and last example number six, find the common difference and write the next three term of the AP. देखो आपको एक एपी गिवन है जो है three minus two minus seven minus twelve, ठीक है। हमें कह रहा है पहले तो बताओ कॉमन डिफरेंस, तो मैंने कहा डी कैसे निकालते हैं, मैं बोला ये मेरी ए है, ये मेरी सॉरी ए वन है, ये ए टू है, ये ए थ्री है, ये ए फोर है। तो मेरे को ए का मतलब ए वन का मतलब ए, तो फर्स्ट टर्म तो पता है। अगर मुझे डी निकालना है कॉमन डिफरेंस, ठीक है ना, एपी है ये पक्का है एपी, तो घबराने की जरूरत नहीं है। तो आप क्या कहोगे A two minus A one कर लेता हूँ, तो मैंने कहा कर ले, minus two minus three that is minus five. आपने कहा मैं कंफ्यूज हो गया, मैंने कहा ठीक है डी दोबारा निकाल के देख ले, A three minus A two कर ले, बोले ठीक है, minus seven minus minus two, third term में से सेकेंड टर्म माइनस करोगे तो थर्ड टर्म माइनस टू ही है, that is minus seven plus two it is also minus five. तो डी तो पता चल गया। अब तुम बताओ तुझे ए फोर तक तो पता है, आपको ए फाइव पता करनी तो आप क्या कहोगे, ए फोर में प्लस कर दो सर डी को। मैंने कहा ओके, ए फोर कितना है तेरा, बोले माइनस ट्वेल्व में प्लस कर दो माइनस फाइव को। मैंने कहा ठीक है, ये हो जाएगा माइनस ट्वेल्व माइनस फाइव कितना बना है माइनस सेवनटीन, मतलब फिफ्थ टर्म कितनी आएगी माइनस सेवनटीन। तुमसे कितनी टर्म्स पूछी हैं, थ्री टर्म्स पूछी हैं। तो इसके बाद ए सिक्स भी पता करना पड़ेगा जो कितना होगा, ए फाइव में डी ऐड करना है, तो आप लिखोगे माइनस सेवनटीन में मुझे ऐड करना है माइनस फाइव, तो मैं लिखूंगा minus seventeen minus five that is minus twenty two. और लास्ट थर्ड टर्म अगर मैं बोलूँ तो ए सेवन होगी इसके आगे। ए सिक्स में वापस से डी ऐड करना है तो माइनस ट्वेंटी टू में मुझे ऐड करना है माइनस फाइव को, तो ये हो जाएगा minus twenty two minus five that is minus twenty seven. तो these are the my next three terms और इसका कॉमन डिफरेंस आ रहा है माइनस फाइव। तो मैं एक बार चेक कर लेता हूँ, minus five minus seventeen twenty two twenty seven, एकदम सही है। तो ये थे हमारे एक्सरसाइज के examples. फिर भी आपको कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट कर सकते हैं, और अगर बातें समझ में आई हैं तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लो, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो और एक अच्छा सा प्यारा सा कमेंट मेरे लिए कर सकते हो। Thank you, have a nice day.